सर, एक सवाल ये भी उठता है कि चुनाव के बाद जो प्रतिबंधित संगठन हैं, क्या उनके सदस्य <coughs> इंडिपेंडेंट चुनाव लड़कर विधानसभा पहुँच सकते हैं?
ये एक बहुत चिंता का विषय है जो है। पहले पिछली बार लोकसभा में तीन लोग जीत के आ गए अलग से, वो पंजाब वाले खालिस्तान की बात कर रहे थे, बैठे बैठे निर्दलीय वहाँ जेल में चुनाव जीत गए। आप देखिए, एक कश्मीर के थे वो इंडिपेंडेंट जीत गए, तिहाड़ जेल में बंद है यहाँ पे, that way जो है वो यहाँ जीत गए। तीसरे वो जो पंजाब में हैं, एक उग्रवादी थे, उनके बहुत क्लोज रिलेशन में है, वो चुनाव जीत गए। तीन लोग वहाँ पे जो है चुनाव जीत गए, वहाँ पे फरीदकोट सीट जो है वहाँ से वो चुनाव जीत गए। अब बात आ रही है कि जमात जो कि बैंड ऑर्गेनाइजेशन है मेरे ख्याल से कश्मीर में जो है, उसके जो मेंबर्स हैं, एक्स मेंबर्स हैं, वो जो है निर्दलीय होकर खड़े होंगे और आप देखना जीतेंगे कई सारे लोग उसमें जो है। तो देश के सामने एक नई समस्या खड़ी हो गई तीन सौ सत्तर के बाद। अमित शाह के लिए, नरेंद्र मोदी के लिए एक थॉट हो गया है, एक ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन हो गया है law ministry plus Amit Shah plus others के लिए कि क्या करें, ये तो बैकडोर एंट्री से आ रहे हैं, भले जेल में बंद पड़ेंगे लेकिन जीते हुए तो हैं ना वो, कभी न कभी तो बाहर आएंगे और जेल के अंदर रहेंगे तब भी वो, वो अलगाववाद की जो भावना है या उनकी जो फिलोसफी है वो तो सुलगती रहेगी ना, जेल के अंदर भी आगे बढ़ती रहेगी। और कम्युनिकेशन की दीवारें थोड़ी होती हैं, जेल से लोग सरकार चला रहे हैं, आप देख रहे हैं ना, कई जगह ऐसा होता है लोग जेल चले जाते हैं लेकिन काम होता रहता है सरकार का, सरकार का काम नहीं रुकता है। वो एक अलग बात है कि सरकार का काम नहीं रुकता इसलिए जेल से भी काम करना पड़ता है मान लीजिए, लेकिन अदरवाइज़ उसको छोड़ भी दें एक घटना को तब भी लोग जेल से काम करते हैं ना। माफियाज को आप देखते हैं ना, माफियाज बंद हो जाते हैं लेकिन मोबाइल से इधर उधर से काम चलता है जेल से उनका सारा वहाँ पे जो है। तो ये तो एक बड़ा एक बड़ा कंसर्न जो है ना, ग्रोइंग कंसर्न का सब्जेक्ट है देश के अंदर जो है। बहुत अच्छा सवाल आपने उठाया ये। I hope कि सरकार समय रहते से कोई न कोई संशोधन कानून में ऐसा लाएगी कि ये लोग किसी तरह से जो विधानसभा और लोकसभा है इसमें किसी तरह से उग्रवादी बैकग्राउंड वाले लोग वहाँ नहीं पहुँच पाएँ। ये नेशनल इंटरेस्ट में है और नेशनल इंटरेस्ट सर्वोपरि होता है।